तो हे बच्चों, कैसे हो आप? I hope सब बढ़िया चल रहा होगा। अभी तक हमने ये सारे टॉपिक पढ़ लिए, मतलब इस चैप्टर के अंदर काफी कुछ हम पढ़ चुके हैं, Digestion, Respiration और फिर हमने Transportation और फिर हमने Excretion पढ़ लिया। और आज हम सबसे मेन टॉपिक्स पढ़ने वाले हैं जो सबसे इंपॉर्टेंट है और जिनसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं ज्यादातर वो, और प्लस इस चैप्टर को आज खत्म कर देंगे ये सारे टॉपिक्स पढ़ के। और ये वो टॉपिक्स हैं जिनमें से ज्यादातर क्वेश्चन आते हैं और कहीं ना कहीं क्या होता है कि इन टॉपिक को बच्चे समझ ही नहीं पाते। For example osmotic pressure, transpirational pull और लोकोमोशन या फिर Translocation क्या होता है और कैसे काम करते हैं ये प्लांट्स के अंदर। और हमारे सबसे पहले टॉपिक आज मैं आपको बताऊंगा वो है, मुझे क्योंकि Lymph बताना है, आपको Lymph बताना है, इसलिए मैं आपको पहले ब्लड कंपोनेंट्स बताऊंगा टू अंडरस्टैंड Lymph. और ब्लड के अंदर भी हीमोग्लोबिन बहुत ही मेन चीज होगी, वो आप ध्यान से समझना कि क्या काम करता है हीमोग्लोबिन। उसके बाद आते हैं हम Lymphatic System पे, ये बहुत इंटरेस्टिंग है और ये क्या क्या कर सकता है, हमारी बॉडी में स्वेलिंग क्यों आती है, इन्फ्लेमेशन क्यों होता है, उसके बारे में बताएगा आपको। और थर्ड चीज process ऑफ Digestion के बारे में, Respiration, Transportation और Excretion in Plants. ये सारे Digestion, Respiration, Transportation, Digestion हमने बनाया था ह्यूमन के अंदर, Respiration का एक टॉपिक पढ़ा था, फिर Transportation का एक ह्यूमंस के अंदर अलग टॉपिक पढ़ा और Excretion का पढ़ा, और इन सबको प्लांट्स के अंदर पढ़ना है। और आखिरी में ये जब सारे कंप्लीट होंगे तो आपको ये तीनों चीजें क्लियर होंगी कि ये तीन चीजें क्या है। तो आप प्लीज लिखते भी चलो साथ में साथ कि क्या इंपॉर्टेंट टॉपिक होते हैं और क्या उसके आपके पर्टिकुलर उसके रिजल्ट्स आते हैं, क्या कैसे उसको क्वेश्चन को हम हैंडल करेंगे, ठीक है। और जब भी आप इन सबको वन बाय वन नोट करते रहेंगे, मेरे साथ नोट करते रहना और प्लीज जल्दी से जल्दी सेंड कर देना अपना वर्क। नंबर आप मेरा जानते हो, डिस्क्रिप्शन में भी है, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं हम सबसे पहले ब्लड कंपोनेंट से, क्योंकि हमें Lymph को समझना है तो हमें ब्लड को कंपोनेंट को समझना पड़ेगा और हीमोग्लोबिन क्या होता है उसे समझना पड़ेगा। तो आराम से मैं अगर आपको बताऊं, ध्यान से सुनना मेरी बात, अगर वो बात मैं आपको बताऊं कि ब्लड है, ब्लड आपने सुना होगा कि क्या काम करता है। ब्लड हमारी बॉडी में ऑक्सीजन कैरी करता है, ब्लड के अंदर ही हमारा सारा फूड होता है, मतलब जितना भी हमारा डाइजेस्टेड फूड होता है वो ब्लड के अंदर आता है। तो ब्लड काफी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। तो अब ध्यान से सुनो कि ब्लड है, ब्लड के कंपोनेंट को हम दो पार्ट में डिवाइड करेंगे। ब्लड के कंपोनेंट को दो पार्ट में सबसे पहले आप डिवाइड करना सीखो कि ब्लड के जो दो कंपोनेंट है वो एक होता है आपका सॉलिड कंपोनेंट, सॉलिड कंपोनेंट, ठीक है, और एक होता है आपका फ्लूइड कंपोनेंट, फ्लूइड कंपोनेंट या लिक्विड कंपोनेंट भी बोल सकते हो आप इसे। फ्लूइड कंपोनेंट मतलब जो फ्लो करेगा, ठीक है, आप इसे लिक्विड कंपोनेंट भी बोल सकते हो, लिक्विड कंपोनेंट। डन। अब याद रखना कि आपका सॉलिड कंपोनेंट जो होता है उसे हम बोलते हैं blood corpuscles. क्या बोलते हैं? Blood corpuscles.
और फ्लूइड कंपोनेंट को हम बोलते हैं प्लाज्मा। बहुत ध्यान से याद रखना, आपको सॉलिड कंपोनेंट नहीं बोलना, आपको बोलना है blood corpuscles, और फ्लूइड कंपोनेंट को आपको बोलना है प्लाज्मा। तो आपको दो वर्ड याद रखना है कि ब्लड के दो पार्ट होता है, प्लाज्मा और आपका blood corpuscles. अब blood corpuscles को हम फर्दर तीन पार्ट में डिवाइड कर देते हैं। तो हम उसका एक बॉक्स बनाएंगे, ध्यान से समझना, इस बॉक्स के अंदर बहुत चीजें होने वाली है, ठीक है। इस बॉक्स के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि ये तीन बातें क्या होंगी। इस बॉक्स के अंदर आपको तीन अलग-अलग बातें पता लगेगी, किस किस के बारे में वो भी जानते हैं। सबसे पहले आप जानोगे इस बॉक्स के अंदर आर बी सी और छोटा एस, आर बी सी यानी कि Red Blood Cells के बारे में। फिर हम जानेंगे डब्ल्यू बी सी और छोटा एस मतलब White Blood Cell के बारे में। और तीसरा हम जानेंगे ब्लड Platelets के, Platelets, ब्लड Platelets. आपने सुना होगा कि जब भी डेंगू या ऐसा कुछ होता है तो बहुत ज्यादा इसके अंदर क्या आ जाता है, ब्लड Platelets आपकी कम हो जाती है। तो सबसे पहले आते हैं आरबीसी के ऊपर, Red Blood Cell के ऊपर। इसी के अंदर होता है आपका कंटेन एचबी, एचबी मतलब हीमोग्लोबिन। अब ये हीमोग्लोबिन करता क्या है और Red Blood Cell कैसे होता है? देखो यहां पे आपको ग्राफिक्स के थ्रू पता होगा कि जो ब्लड होता है ना वो बेसिकली रेड होता है। तो ये जो Red Blood Cell है इसी की वजह से ब्लड रेड लगता है। वैसे तो ब्लड के अंदर कुछ येलो चीजें भी होती हैं, कुछ व्हाइट चीजें भी होती है, पर ओवरऑल ब्लड हमें रेड क्यों दिखाई देता है, उसका रीजन है Red Blood Cell, क्योंकि ये बहुत ज्यादा क्वांटिटी में होता है। तो ब्लड में ज्यादा आपके क्या होते हैं, Red Blood Cells होते हैं, ज्यादा आपके Red Blood Cells होते हैं, ठीक है। इसलिए ये आपका impart red colour to blood, red colour to blood. याद रखना कि आपका जो बेसिकली आरबीसी है वो खुद रेड कलर का है, क्योंकि ये पूरे के पूरे ब्लड में सबसे ज्यादा है, इसीलिए क्या करता है, impart red colour to the blood. और कंटेन एचबी यानी कि हीमोग्लोबिन, दो चीजें इसकी सबसे मेन होती है, ठीक है। और थर्ड जो इसका सबसे मेन चीज होता है वो होता है gaseous exchange, gaseous, gaseous exchange. तो आपको तीन इसकी बातें याद रखनी है कि ये आपका एक तो हीमोग्लोबिन को रखता है अपने अंदर, दूसरा अपने अंदर क्या रेड कलर खुद की वजह से, ये खुद रेड कलर का है तो पूरा ब्लड रेड कलर का इसी की वजह से लगता है। और तीसरा गैसियस एक्सचेंज, मतलब गैस को एक्सचेंज करने में हेल्प करता है। कैसे, अब मैं आपको वो बताता हूं। देखो ध्यान से समझना कि आपका ऐसे डोनट जैसे होता है, ये Red Blood Cell आपका डोनट जैसे होता है, Red Blood Cell. उसके अंदर क्या होता है, आपके ऐसे फाइब्रस होता है, एक बहुत ही ज्यादा फाइब्रस चीज ऐसे होती है, वो फाइब्रस चीज आपकी हीमोग्लोबिन होती है। वो क्या होती है, हीमोग्लोबिन, हीमोग्लोबिन।
ग्लोबिन। अब इस हीमोग्लोबिन के अंदर दो आपकी सबसे मेन चीज होती है, प्रोटीन होते हैं इसके अंदर, इसके अंदर चार टाइप के प्रोटीन होते हैं और एक आपका होता है इसके अंदर आपका आयरन, आपने सुना ही होगा एफई। हाँ, लोग ये बोलते हैं कि किसी की बॉडी में अगर आयरन की कमी हो जाए तो उसके अंदर हीमोग्लोबिन की भी कमी हो जाती है। अब रीजन क्या है, ये चार प्रोटीन और ये हीमोग्लोबिन, ठीक है, ये चार प्रोटीन और ये आपका आयरन दोनों मिलके हीमोग्लोबिन बनता है। ये काफी ऐसा फाइब्रस सा होता है, इसे प्रोटीन फाइबर भी बोलते हैं। तो आपका Red Blood Cell के अंदर है ना न्यूक्लियस तो होता नहीं है, याद रखना, ऐसा एक सेल हमारी बॉडी के अंदर है जिसके अंदर न्यूक्लियस नहीं है, और वो कौन है, Red Blood Cell. अब जो Red Blood Cell है उसके अंदर आपका न्यूक्लियस तो है नहीं, तो अब Red Blood Cell के अंदर ऐसे चार टाइप के प्रोटीन होते हैं और एक आयरन होता है। ये दोनों अपने अंदर बीच बीच में पता है किसको फंसा के रखते हैं, ऑक्सीजन को। हाँ यस, आपको पता है Red Blood Cell ऑक्सीजन आपके लंग से लेता है, लंग से लेता है और उसे पूरी बॉडी में जाके डिस्ट्रीब्यूट करता है। जब वो पूरी बॉडी में जाके ऑक्सीजन डाल देता है तो वहां पर एक रिएक्शन होती है जो होती है ग्लूकोज की रिएक्शन। अब ग्लूकोज बदले में ये ऑक्सीजन तो सारे ले यूज कर लेता है एनर्जी बनाने के लिए, और यहां क्या भर देता है, CO2। तो याद रखना कि हीमोग्लोबिन का जो आपका पूरा का पूरा स्ट्रक्चर होता है उसके अंदर फाइब्रस आपको पूरा पार्ट मिलता है और फाइब्रस जो भी है इसके अंदर बीच बीच में ऑक्सीजन आपका ये फंसा के रखता है ताकि ये बाद में जाके बॉडी पार्ट्स को दे दे और बॉडी पार्ट से ऑक्सीजन देने के बाद वापस क्या ले सके, कार्बन डाइऑक्साइड, और उसे भी अपने अंदर रख सके। इसीलिए इसे गैसियस एक्सचेंज भी बोलते हैं। तो आप तीनों बातें समझ गए होंगे कि इसके अंदर हीमोग्लोबिन होता है, हीमोग्लोबिन आपका आयरन से बनता है, और अगर आपकी बॉडी में आयरन कम है मेल या फीमेल की, तो एनीमिया नाम की एक उनको डिजीज हो जाती है जिसके अंदर उनको पता क्या होता है, सांस लेने में बड़ी तकलीफ होती है, उनकी बॉडी में अच्छे से ऑक्सीजन जा नहीं पाता, बॉडी स्वेलन थोड़ी थोड़ी सूजी सूजी रहती है, ठीक है, इन्फ्लेमेशन हो जाता है बॉडी के अंदर और काफी ज्यादा प्रॉब्लम्स आती है। मतलब आपकी एनर्जी हमेशा डाउन रहेगी अगर आपकी बॉडी के अंदर हीमोग्लोबिन लेवल कम है, आपकी बॉडी में गैसेस एक्सचेंज अच्छे से नहीं हो पाएगा और आपकी बॉडी का जो कलर है, जो आपका नेचुरल रेड कलर है, ठीक है, किसके अंदर, ब्लड के अंदर, वो आपका कम हो जाएगा। याद रखना ब्लड का ओरिजिनल कलर रेड नहीं है, रेड कलर सिर्फ Red Blood Cells का होता है, जिस वजह से पूरा का पूरा ब्लड क्या दिखता है आपको, रेड दिखाई देता है। अब आते हैं हम White Blood Cell के बारे में, ठीक है। देखो White Blood Cell बता रहा हूं मैं आपको, ध्यान से समझना White Blood Cell किस तरीके से होता है। ऐसा ना ये फाइब्रस सा होता, बहुत ही ज्यादा ऐसे क्या बोलूं, हेयर टाइप बोलो, फाइब्रस बोलो, बहुत ही ज्यादा इस तरीके से ये आपका सेल होता है और इतना खतरनाक होता है आपका White Blood Cell दिखने में भी और रियली में भी। ये पर आपके लिए सबसे इंपॉर्टेंट है, यही आपको इम्यूनिटी देता है। जो आजकल लोग इम्यूनिटी इम्यूनिटी की बात कर रहे हैं ना, वो आज सारी इम्यूनिटी किसके अंदर होती है, White Blood Cell के अंदर। और White Blood Cell के बनने के लिए विटामिन विटामिन सी का बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल होता है। जितना ज्यादा आप विटामिन सी लेते हो उतना ज्यादा आपका White Blood Cell अच्छा स्ट्रांग होता है, न्यूट्रिशन उसको अच्छे से मिलता है White Blood Cell का। आप मान लो कि विटामिन सी न्यूट्रिशन है किसका, White Blood Cell का। तो डब्ल्यूबीसी जो आपके होते हैं ये करते क्या हैं अब, ठीक है, ये बहुत ही ज्यादा हेयरस होते हैं और काफी ज्यादा क्या बोलते हैं कि कोई चीज अगर इनके पास से जाए तो यही इन्हीं पे फंस जाए, इस तरीके से होते हैं। इनका काफी ज्यादा खतरनाक नेटवर्क होता है। तो White Blood Cell पहला पॉइंट ये पता है क्या करते हैं, engulf, engulf germs and bacterias. सबसे पहले तो ये बैक्टीरिया और जर्म्स को इनगल्फ कर लेते हैं। बैक्टीरिया और जो जर्म होते हैं वो आपको पता है लिविंग चीजें होती है। अगर वो बॉडी में आ जाए, आपके ब्लड में आ जाए, ठीक है, कहीं से भी, क्योंकि वो ब्लड में आएगी तो ब्लड की जितनी भी प्लाज्मा है, प्लाज्मा मतलब मैं आपको बताऊंगा क्या है, उसको खाने लगती है। मतलब प्लाज्मा के अंदर ग्लूकोज, फैट ये सब होता है और ये बैक्टीरिया को बड़े पसंद आता है, तभी तो आपकी बॉडी में बैक्टीरिया रहेगा। तो होता यह है कि ये जो आपके बैक्टीरियाज होते हैं उन्हीं को ही ये इनगल्फ कर लेते हैं, मतलब उनको दबोच के मार डालते हैं, ठीक है। दूसरा ये प्रोवाइड एंटीबॉडी, प्रोवाइड एंटीबॉडी। अब एंटीबॉडीज क्या क्या होती है? एंटीबॉडीज आपकी होती है, एंटीबॉडीज मतलब आपने सुना होगा एंटीवायरस, ठीक है, एंटी टॉक्सिक, ठीक है, एंटीबैक्टीरियल, सही है। तो ये सारी एंटीबॉडीज यही प्रोवाइड करते हैं। कैसे? अब ये होता क्या है कि ये जब भी किसी जर्म या बैक्टीरिया वायरस के कांटेक्ट में आते हैं, मतलब उनसे लड़ते हैं, ठीक है, कई बार हो सकता है ये हार भी जाए, पर ये हारने के बाद रुकते नहीं है। ये क्या करते हैं कि सामने वाले के फाइटिंग स्किल्स, मतलब उसके अंदर क्या खास बात है उसको नोट कर लेते हैं, उनकी अपनी मेमोरी में बना लेते हैं। और नेक्स्ट टाइम वो दोबारा डिजीज आती है, दोबारा बैक्टीरिया अटैक करता है, दोबारा वायरस इन पे अटैक करता है, तो ये उसे हरा देते हैं। रीजन क्या है? होता यह है कि जब आप छोटे होते हैं ना, तो आपको जानबूझ के कुछ जर्म्स आपकी बॉडी में डाले जाते हैं। जैसे आपने पोलियो की दवा पीते हो तो वो पोलियो जब आप पीते हो ना, तो आपकी बॉडी में बैक्टीरिया ही डाल रहे होते हैं वो, और वो बैक्टीरिया एक्चुअली में क्या होता है, डेड होता है। वो डेड भी होते हैं कुछ कुछ, और कुछ होते हैं आपके क्या बोलते हैं वीक। वीक मतलब उनको सॉल्यूशन में डाल के, अल्कोहल के सॉल्यूशन में डाल के वीक, वीक कर देते हैं, ठीक है। जैसे आप जानते हो सैनिटाइजर आपके बैक्टीरियाज और जर्म्स को मारता है, उसी तरीके से उनको अल्कोहल सॉल्यूशन में डाल के थोड़ा वीक कर देते हैं। बिल्कुल नहीं मारते, कुछ कुछ थोड़े बहुत मर भी जाते हैं उस चक्कर में। होता क्या है, उनको बॉडी में डाल के, बॉडी में डालते ही क्या होता है, आपके कौन जाता है, white blood cell. White blood cell उनसे एक बार देखता है कि इनके अंदर क्या ऐसा, इनका स्ट्रक्चर कैसा है, मतलब वो जो बैक्टीरिया है उनका स्ट्रक्चर कैसा है, वो बैक्टीरिया की पावर कितनी एक्सटेंड तक जा सकती है और वो बैक्टीरिया हमारी बॉडी में कितनी देर तक सर्वाइव कर सकते हैं, सब कुछ ये अपनी मेमोरी में रख लेते हैं। इनके अंदर जो उनका न्यूक्लियस होता है वो सब कुछ अपने दिमाग के अंदर, मतलब अपने अंदर सब स्टोर कर लेता है। और नेक्स्ट टाइम अगर पोलियो, अभी हमने वीक वाले पिए थे तो वीक वाले जैसे ही हमने बैक्टीरियाज लिए तो वीक वाले बैक्टीरियाज क्या करते हैं, उनको ये हरा देते हैं आराम से, क्योंकि वो पहले से ही वीक है और उनकी सारी स्किल्स भी, उनके अंदर जो भी उनकी कमियां हैं, ठीक है, जो भी उनकी वीकनेस है, जो भी स्ट्रेंथ है, वो इन्हें पता लग जाती है। तो नेक्स्ट टाइम अगर कोई और बैक्टीरिया आता है पोलियो का, तो ये उसे आराम से हरा देते हैं, क्योंकि पहले इन्हें पता होता है कि मैंने इसे पहले कैसे हराया था, ठीक है। हालांकि पहले वो वीक थे, पर उन्होंने सारी दिमाग उनको पता लग गया था यार इसका वीक पॉइंट क्या है, तो अब ये बहुत ही ज्यादा स्ट्रांग हो जाता है ऐसे करके। इसे ही बोलते हैं हम वैक्सीनेशन। अभी बोल रहे हैं सब कि कोरोना वायरस जैसे चल रहा है और भी ऐसे वायरस आएंगे, तो उनका वैक्सीनेशन का मतलब ये होता है कि बॉडी में पहले ही आप डाल दो उन बैक्टीरियाज को, पहले से ही वीक करके डाल दो। वैक्सीनेशन और कुछ नहीं कि आपकी बॉडी में पहले से ही हमने वही वायरस के बैक्टीरियाज डाल दिए हैं, वायरस आपकी बॉडी में डाल दिया है, तो उससे क्या होगा कि ये पहले से ही सीख जाएंगे कि कैसे उन्हें हराना है, क्या उनकी क्या है कमजोरियां हैं। तो ये प्रोवाइड एंटीबॉडीज, मतलब पहले से ही उनके एंटी हो जाते हैं, एंटी मतलब उनके खिलाफ, सही है। तो आपको White Blood Cell का पता लग गया होगा कि ये engulf bacteria and germs, provide antibodies, clear है। और काफी ज्यादा ये आपके फाइबरस होता है, ये आप लिख सकते हो। और सबसे बड़ी बात है कि इनका हेयर टाइप का लॉन्ग हेयर टाइप स्ट्रक्चर इस तरीके से कुछ होता है, ठीक है। अब आते हैं Platelets के ऊपर। Platelets को आपको समझने के लिए ध्यान से समझना क्या होता है कि जैसे ही आपका कहीं कट लगता है, ठीक है, वहां से ब्लड निकलना चालू हो जाता है, ठीक है। अब होता क्या है कि अगर वो पार्ट सील नहीं होगा, मतलब वो वाला पार्ट है जहां आपका कट लगा है वो अगर सील नहीं होगा तो वहां से ब्लड आपका निकलता रहेगा। तो होता क्या है कि मैं आपको एक बार यहीं पे बता देता हूं कि आपका मान लो ये है स्किन, ये आपकी स्किन है, ठीक है, इतना पार्ट रिमूव हो गया स्किन का, कट गया है। होता क्या है कि यहां से ब्लड बाहर निकल रहा है और ब्लड सारा बाहर निकल जाएगा तो बॉडी आपकी जिंदा कैसे रहेगी। तो छोटे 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 यहां धीरे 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 जैसे ब्लड निकल रहा होता है ना, पर ये वाले Platelets यहीं पे रहने ले जाते हैं। ब्लड में क्या क्या निकल रहा होता है, white blood cell, red blood cell सब निकल रहे होते हैं, पर Platelets यहीं पर क्या करते हैं, झुंड बना लेते हैं अपना और धीरे धीरे इस पार्ट को ब्लॉक कर देता है, ठीक है। आप ग्राफिक्स में भी अच्छे से देख पाओगे, जो मैं यहां ग्राफिक्स डाल रहा हूं उसके अंदर भी आप देख पाओगे कि कैसे वो आपके ब्लड जो स्किन होती है उसको कैसे सील करते हैं। ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसलिए याद रखना कि Platelets जो होते हैं वो क्या करते हैं, ब्लड क्लॉटिंग का काम करते हैं। इनका मेन काम यही होता है, ब्लड क्लॉटिंग। ब्लड क्लॉटिंग का मतलब क्या होता है, ब्लड क्लॉटिंग मतलब जहां से आपका ब्लड निकल रहा है उस पार्ट को आपको सील कर देना है, और कुछ दिनों बाद जब आपका पूरी स्किन दोबारा आ जाती है तो आप उसे निकाल भी सकते हो। ऐसे ब्लैक कलर की आपकी एक क्या होती है, वेस्ट लेयर बन जाती है उसके ऊपर। वेस्ट लेयर मतलब एक कुछ लोग बोलते हैं कि एक वेस्ट टाइप की स्किन बन जाती है। तो ये आपके तीनों पार्ट होते हैं सॉलिड के अंदर। तो ब्लड के अंदर तीन, तीन चीजें कौन सी सॉलिड होती है? एक होता है आपका आरबीसी, Red Blood Cell, एक होता है White Blood Cell और एक Platelets. इनका काम होता है मेनली गैस का एक्सचेंज करना, इनका होता है बैक्टीरिया और जर्म्स और जितने भी वायरस होते हैं उन्हें खत्म करना। और ये होता है कि जब भी आपकी बॉडी में कट what लग जाए, ब्लड बहुत ज्यादा किसी ऑर्गन से या किसी भी पार्ट से आपकी स्किन से निकल रहा हो तो उसको अंदर ही अंदर ब्लॉक करके आपका ब्लड को वहां से निकलने से बचाना, मतलब ब्लड का जो वेस्ट होता है, ब्लड जो आपका है वो आउटफ्लो हो रहा है, उसको बंद करना। अब आते हैं हम कौन से पार्ट के अंदर, फ्लूइड कंपोनेंट के अंदर। तो ध्यान से समझना कि आपका फ्लूइड कंपोनेंट क्या है और इसके अंदर क्या-क्या होता है। एक्चुअली में ब्लड के अंदर जो सॉलिड कंपोनेंट होता है वो होता है 40 टू 45%, मतलब ब्लड के अंदर सॉलिड 40 टू 45% होता है और ये आपका होता है 55% टू 60% की अप्रॉक्स वैल्यू बता रहा हूं। मतलब लिक्विड जो होता है ब्लड के अंदर वो 55 टू 60% होता है और सॉलिड पार्ट ये सारे 40 टू 45% होता है। अब इस 55% या इस 60% के अंदर से, मतलब इस 60% के अंदर आपका 90% और 10% का रेशियो होता है, ठीक है। 90% वाटर होता है, मैं आपको बता दूं 90% वाटर होता है प्लाज्मा के अंदर और 10% दो चीजें होती है आपकी, ठीक है। एक होती है इनऑर्गेनिक और एक होती है ऑर्गेनिक। अब मैं बताऊंगा इनके बारे में। पहले अगर आपसे कोई भी बोले कि ब्लड के अंदर 90% वाटर है तो आप कभी उसकी मत सुनना। कोई अगर आपको बोले कि ब्लड के अंदर 90% वाटर है तो आप कभी मत उसकी सुनना। क्यों नहीं सुनना? क्योंकि ब्लड के अंदर भैया पान जो लिक्विड पार्ट है ना ब्लड के अंदर वही 55% है, तो 90% पानी कैसे हो गया? ब्लड के अंदर 55% ही आपका क्या है, लिक्विड पार्ट है, तो 90% तो पानी हो ही नहीं सकता, पानी तो पूरा लिक्विड होता है। अब होता यह है कि ब्लड के अंदर 55% का, 55% का 90% वाटर होता है, 55% का कहीं 90% वाटर होता है। याद रखना, डायरेक्ट 90% आप वाटर नहीं बोल सकते, तो आपको यह याद रखना है कि blood has 55% fluid component, from that we have 90% water. Clear? Directly आप 90% वाटर नहीं बोल सकते। जो लिक्विड पार्ट है, जो लिक्विड पार्ट है उसमें 90% वाटर होता है आपका, बाकी इनऑर्गेनिक और ऑर्गेनिक चीजें होती है। अब बच्चों को बड़ा डाउट रहता है कि ऑर्गेनिक क्या है और इनऑर्गेनिक क्या है। देखो, इनऑर्गेनिक और ऑर्गेनिक को डिवाइड करने के लिए दो बातें याद रखना। इनऑर्गेनिक जो होता है ना वो आपकी किसी भी लिविंग चीज से नहीं बनता है, वो किसी लिविंग चीज से नहीं बनता है। और ऑर्गेनिक जो होता है वो लिविंग चीजों से बनता है, जैसे ग्लूकोज, प्रोटीन, फैट्स, क्लियर है? ये सारे एग्जांपल्स हैं लिविंग चीजों से बनने वाले। फैट्स भी जो हमें बनते हैं जब हम सब्जी वगैरह ये सब खाते हैं तो उनसे ही फैट बनता है, ग्लूकोज भी उन्हीं से बनता है, ठीक है, प्रोटीन भी उन्हीं से मिलते हैं हमें। तो जो भी लिविंग चीजें हैं, ठीक है, फॉर एग्जाम्पल आप फिश खा रहे हो, लिविंग चीज है, उसमें से आपको फैट मिल गया। आपने खाई क्या बोलते हैं चिकन खाया तो उसमें से आपको प्रोटीन मिला, तो वो लिविंग चीज खाई है ना आपने। आपने फ्रूट खाए तो उसमें से आपको ग्लूकोज मिला। तो ये सारी चीजें ऑर्गेनिक में आती है, ठीक है। ऑर्गेनिक को हम सिंपल लैंग्वेज में बोल सकते हैं कि जो प्लांट्स और एनिमल्स से हमें मिले, लिविंग चीजों से मिले, वो ऑर्गेनिक, और इनऑर्गेनिक जो लैब से मिले हमें या केमिकली प्रोड्यूस किया वो रिएक्शन से मिले हमें। और दूसरा सबसे मेन बात याद रखना कि जो भी आपकी ऑर्गेनिक चीजें होती हैं उनके अंदर long chains of carbon compounds होते हैं, ठीक है। ऑर्गेनिक चीजें वो होती है जिनके अंदर लॉन्ग चेन्स ऑफ कार्बन हो, मतलब कार्बन का बड़ा सा कंपाउंड हो, कार्बन का बड़ा सा कंपाउंड हो। अब इस कार्बन के बड़े से कंपाउंड में आपका ग्लूकोज भी आ सकता है, फैट भी आ सकता है और प्रोटीन भी आ सकता है, ठीक है, क्योंकि इन तीनों में ही बड़े बड़े कार्बन के चेन्स होते हैं, ठीक है। पर वहीं इनऑर्गेनिक वो चीजें होती हैं जिनके अंदर कार्बन के चेन होते ही नहीं। फॉर एग्जाम्पल, अब देखो मैं इनको आगे और बता रहा हूं, सॉल्ट्स क्या है? सॉल्ट, ये आप डायग्राम जरूर बनाना। सॉल्ट क्या बड़े कार्बन के चेन होते हैं? नहीं यार, नमक है, NaCl है, ठीक है, मैग्नीशियम के सॉल्ट हो गए, कैल्शियम के सॉल्ट हो गए, फॉस्फोरस के सॉल्ट हो गए, ठीक है, आयरन के सॉल्ट हो गए। तो ये सारे सॉल्ट के अंदर कहीं आपको कार्बन का स्ट्रक्चर नहीं मिलेगा, कार्बन के कंपाउंड इनके अंदर नहीं होते इतने, ठीक है, कार्बन की लॉन्ग चेन्स नहीं होती। तो इन हमारी बॉडी के अंदर, ब्लड के अंदर सॉल्ट्स भी होते हैं जो इनऑर्गेनिक के अंदर आएंगे, और ऑर्गेनिक के अंदर कौन कौन आएगा? Glucose, fat, protein, amino acid, amino acids, lipids, कुछ भी आप लिख सकते हो, ठीक है। तो ये आपके चार पर एग्जांपल हो गए ऑर्गेनिक के। तो बोलते हैं लिक्विड कंपोनेंट के अंदर 90% वाटर है, 10% इनऑर्गेनिक और ऑर्गेनिक चीजें, इनऑर्गेनिक में सॉल्ट्स हैं और ऑर्गेनिक में ये सारी चीजें हैं। तो यहां पर आपको पता लगा होगा कि ब्लड का पूरा कंपोनेंट क्या है। ब्लड को पहले हमने सॉलिड और लिक्विड में कन्वर्ट किया, सॉलिड के तीन पार्ट और लिक्विड के फिर दो पार्ट, वाटर और आपके इनऑर्गेनिक और ऑर्गेनिक कंपाउंड्स। याद रखोगे। ये सब पढ़ने के बाद अब हमें Lymph पढ़ने में आसानी होगी। क्या होता है ये Lymph, कैसे काम करता है, समझ में आ रही है? अब चलो ध्यान से देखते रहना कि मैं Lymph के बारे में क्या बताऊंगा। तो आप लोगों ने देखा होगा कई बार हमारे किसी पार्ट में डैमेज हो गया, जैसे कहीं आपको चोट लगी तो वहां पे स्वेलिंग टाइप आ जाती है। आई होप आपने कभी लाइफ में देखा हो ऐसा, सोचो कभी किसी और के देखा हो, वैसे आपके साथ ही ऐसा हुआ होगा कि वो वाला पार्ट, ठीक है, मान लो इस हार्ट में चोट, चोट आई और इसमें नहीं आई, तो ये वाला पार्ट थोड़ा सा आपका एक्सपैंड कर जाएगा, ठीक है, ऐसा भी हुआ होगा। तो वहां पर भी आपका Lymph स्टोर हो जाता है। अब होता क्या है, देखो Lymph को पढ़ने के लिए आपको समझना पड़ेगा लिम्फेटिक Lymphatic System को, Lymphatic System, Lymphatic System. जैसे हमने सर्कुलेटरी सिस्टम सुना था ना, सर्कुलेटरी सिस्टम का मतलब क्या था, ठीक है, सर्कुलेशन हमारी बॉडी में कैसे होता रहता है। देखो हमारी बॉडी में सबसे मेन हार्ट है, हार्ट के अंदर ब्लड जाता है, हार्ट के अंदर आपका ब्लड जाता है और फिर ये पूरी बॉडी में डिस्ट्रीब्यूट होता है, मतलब बॉडी पार्ट्स के अंदर। तो ब्लड हमारे हार्ट के अंदर जाता है, फिर पूरे बॉडी पार्ट्स के अंदर आगे डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है, समझ में आया, ठीक है। और फिर बॉडी के पार्ट्स में जाके क्या होता है, बॉडी के पार्ट्स में जाके सेल्स में जाता है। कहां जाता है? सेल्स में। मतलब हमारे सेल्स बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं। अब ध्यान से सुनना क्या बताने वाला हूं मैं, तो सुनो, मान लो ये आपकी स्किन है, ये आपकी स्किन है, और स्किन में तो बहुत सारे सेल्स होंगे ही ऐसे, ये बहुत सारे आपके सेल्स हैं। इन सेल्स के बीच में गैप भी है, देखो यहां धीरे धीरे थोड़ा थोड़ा दूर में गैप दिख रहा होगा, ये गैप है, ठीक है। अब होता क्या है कि इसके अंदर नीचे से ब्लड जा रहा होता है, ठीक है, ब्लड पूरा, अब यहां पर आपका स्किन के नीचे पूरा ऐसे ब्लड जा रहा है, ब्लड जा रहा है, ब्लड, ये सारे ब्लड के मॉलिक्यूल्स हैं जो जा रहे हैं। अब ब्लड के, ब्लड के जाते जाते ब्लड इन्हें क्या दे के, दे के जाता है, सारा का सारा फूड देता है, सारा अपना फूड स्किन को, इन सेल्स को देता रहता है। ये सारे सेल हैं आपके स्किन के, क्या है, सेल बता रहा हूं मैं आपको, क्लियर है। अब होता क्या है कि इस वाले पार्ट्स पे ये देखो जो आपको दिख रहे हैं ना, ये गैप्स, ये गैप आपको जो दिख रहा है, कई बार क्या होता है कि यहां पर आपका डब्ल्यूबीसी, फैट और प्लाज्मा तीनों यहीं रह जाता है। अपना Red Blood Cell तो आगे चलते रहते हैं, Red Blood Cell तो मोशन करते रहते हैं, Red Blood Cell नहीं रुकते, पर यहां पर डब्ल्यूबीसी रुक जाते हैं, फैट रुक जाता है और प्लाज्मा यहां इस स्पेस पे रुक जाता है। अब यहां रुक गया और अगर यहां कलेक्ट रह गया, मान लो अगर यहां पर आपका रह गया, तो ये वाला पार्ट आपका ऐसे फूलता ही चला जाएगा। हाँ याद रखना, अगर यहां पर आपका डब्ल्यूबीसी, फैट और प्लाज्मा बहुत सारा रह गया इन सेल्स के बीच में, सेल्स के बीच में जो गैप है ना, इंटरसेलुलर स्पेस बोलते हैं इसे, क्या बोलते हैं, इंटरसेलुलर स्पेस। अगर ये आपका भरता ही चला गया, यहां पर बहुत ज्यादा डब्ल्यूबीसी, फैट और प्लाज्मा स्टोर हो गए, तो बताओ क्या होगा? होगा ये कि आपकी स्किन फट सकती है, आपको यहां बहुत दर्द महसूस होता है। इसीलिए जब चोट लगती है ना, तो यहां पर ये तीनों इकट्ठा हो जाते हैं, क्योंकि ये Lymphatic System में थोड़ा डैमेज आ जाता है। तो अब क्या होता है, Lymphatic System करता क्या है, वो ध्यान से सुनो क्या होता है। Lymphatic System जो होता है वो आपका रिकलेक्शन का काम करता है। क्या काम करता है? रिकलेक्शन। तो मैं एक तरफ इसके फंक्शन लिखते जाऊंगा, तो आप इसके फंक्शन नोट करते जाना, ठीक है। तो ये एज अ रीएब्जॉर्प्शन का काम करता है, रीएब्जॉर्ब Reabsorb fats, fats, protein, big molecules, protein के बिग मॉलिक्यूल्स, छोटे तो ब्लड के साथ चलते रहते हैं, big molecules of protein, reabsorb fat, protein and WBCs from intercellular space, intercellular space. तो सबसे पहला इसका फंक्शन ये होता है। क्लियर है? कैसे करता है वो भी बता देता हूं। तो आपको मैंने बताया ये स्किन थे, ये स्किन के सेल्स हैं, ये स्किन के आपके सेल्स हैं, ये स्किन के आपके सेल्स, ठीक है। अब होता ये है कि इन स्किन के सेल्स में से ऐसे पतली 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 पतली, ऐसे पतली पतली, बहुत छोटी छोटी पतली पतली, ये मैंने जो बना रहा हूं ना, ऐसी बहुत सारी पतली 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 Lymphatic Vessels होती है, Lymphatic Vessels. ये सारे नाम आपको पढ़ने को मिलेंगे, Lymphatic Vessels. ये छोटी छोटी आपको जो आ रही है ना पतली पतली ट्यूब्स, ये होती है Lymphatic Vessels. ये कहां देखो कहां से लेके आएगी, ये जो भी यहां चीज बची हुई होगी उसको वापस ले आएगी आपके वेन के अंदर। किसके अंदर? वेन्स। वेन जानते हो, हमारी मेन जो वेन्स आपको यहां से दिखती भी है ऊपर ऊपर, वेन्स में आ जाएगी। और वेन से सारे ब्लड को फ्लो करवाते हुए कहां तक लेके जाएंगी? हार्ट तक, ताकि हार्ट में दोबारा जो भी आपका यहां बचा हुआ सामान था वो आपका हार्ट पे पहुंच जाए और हार्ट से दोबारा वापस सारी बॉडी में चला जाए। अगर मान लो यहीं आपका स्टोर रह जाता तो आपका तो यहां फट जाता, पूरी स्किन आपकी फट जाती, किन्हीं किन्हीं को ये डिजीज भी होती है। पर हुआ ये कि ये जो छोटी छोटी पतली पतली Lymphatic Vessels थी ना, ये दोबारा उसको वेन्स में डाल दिया। वेन्स हमारी जो मेन वेन्स होती है जिनमें ब्लड ट्रैवल करता है, और वेन्स के जरिए ये कहां तक आ गए? हार्ट तक आ गए। तो इनका दूसरा काम क्या हुआ, फंक्शन, Lymph का फंक्शन क्या हुआ दूसरा? दूसरा फंक्शन ये होता है कि ये क्या करते हैं, flow, flows extra remain fluids into heart, into heart. तो आपको हार्ट को दोबारा ये क्या कर देते हैं, जो भी एक्स्ट्रा फ्लूइड्स होते हैं इनके अंदर, रिमेन्स होते हैं, वो दोबारा हार्ट में डाल देते हैं। तो दूसरा फंक्शन ये होता है। तीसरा फंक्शन इनका बहुत ही मेन है, ठीक है। तीसरा फंक्शन इनका ये है कि ये आपके प्रोटेक्शन का भी काम करते हैं, प्रोटेक्शन, ठीक है, फ्रॉम जर्म्स। कैसे, ठीक है, कॉल्ड लिम्फोसाइट, लिम्फो, लिम्फोसाइट, ठीक है, एग्जाम में आता है कि what are lymphocytes, which protect from germs, which protect from germs. होता क्या है कि अगर आपके यहां पर कोई जर्म वगैरह भी है स्किन पे या बॉडी के अंदर छुपे हुए हैं, तो उनको भी ये क्या करते हैं, यहां पर ही किल कर देते हैं, क्योंकि इनके अंदर एक टाइप के केमिकल्स होते हैं, दे हैव सम केमिकल्स, ठीक है। टॉक्सिक, टॉक्सिक आप जानते हो, जहर जैसे होता है, ठीक है। अब क्या होता है, अब आपको अगर उन बैक्टीरियाज को मारना है तो उन्हें वैसा ही कुछ देना पड़ेगा, ठीक है। तो ये हल्का सा अपने अंदर ऐसे कुछ मॉलिक्यूल रखते हैं जो उनके लिए जहर का काम करते हैं। किसके लिए? जर्म्स के लिए। तो इनके हम बोलते हैं protection from germs called lymphocyte. अगर आपको पूछे Lymph के अंदर, Lymph के अंदर क्या लिम्फोसाइट्स होते हैं? हाँ, लिम्फोसाइट्स होते हैं और वो हमें प्रोटेक्ट करते हैं जर्म से। They may repair, they may repair, repair मतलब अगर आपकी स्किन में कोई प्रॉब्लम आएगी तो ये रिपेयर भी कर सकते हैं, ठीक है। तो अब आपको ओवरऑल मैं Lymph की क्या बता देता हूं डेफिनेशन। पहले उससे मैं आपको बता दूं कि Lymph करता क्या है कि यहां जो भी इंटरसेलुलर स्पेस में, मतलब आपकी सेल्स हैं उनके बीच बीच में कोई फ्लूइड फंस गया है, उनके बीच में कोई आपका White Blood Cell रह गया है, तो उन सबको रीएब्जॉर्ब करके, ठीक है, रिकलेक्ट करके वेन्स में डाल देंगे, वेन्स से दोबारा हार्ट में आपका चला जाएगा और हार्ट से फिर बॉडी में जाएगा। फिर अगर रह गए बॉडी में, अगर बॉडी में पहुंचे, फिर अगर कहीं कहीं रह गए तो ये दोबारा आपके, ठीक है। तो आपकी ब्लड वेसल अलग होती है, ब्लड वेसल Blood को ले जाती है, और Lymphatic Vessels क्या होती है, ये बचा हुआ जो आपका बॉडी के अंदर फ्लूइड है उसे लेके जाती है। क्लियर है? सही है। अभी मैं डिफरेंस भी बताऊंगा Blood और Lymph के अंदर। पहले मैं Lymph की आपको डेफिनेशन बताना चाहूंगा। तो Lymph की डेफिनेशन कुछ ऐसे बनती है, इट इज अ कलरलेस और yellowish fluid, it is a colourless और येलोइश फ्लूइड, ठीक है, present between, present between the intercellular space, present between the intercellular space. तो पूरा एक बार मैं बताता हूं कि Lymph is a colourless और little yellowish fluid present between the intercellular space, ठीक है, which transported back, which transported back to the heart by lymphatic vessels, by lymphatic vessels. It may also protect from germs, it may also protect from germs. तो ये आप याद रखना कि Lymph की मैंने आपको डेफिनेशन बताई है। अब हम आते हैं Lymph और Blood के बीच के डिफरेंस के ऊपर। Lymph और Blood के बीच का डिफरेंस। तो अब ध्यान से सुनना कि Lymph और Blood के बीच का डिफरेंस आपका क्या है। Lymph और Blood जो है उसको भी आप अच्छे से नोट कर लेना कि Lymph क्या होता है। सबसे पहले हमारा प्यारा सा Lymph और उसके बाद हमारा Blood। Blood मैंने आपको बता दिया उसके अंदर बहुत सारे कंपोनेंट होता है, ठीक है, क्लियर। तो it is a colourless, और लिटिल येलोइश फ्लूइड, ये, और it is a red fluid, it is a red colour component. तो इसके अंदर आपका आएगा it is a red colour combined fluid. Combined fluid क्यों लिखा मैंने अभी आपको कंपोनेंट की जगह, वो इसलिए क्योंकि ब्लड के अंदर आपके सॉलिड और लिक्विड कंपोनेंट दोनों होते हैं, इसलिए इसे मैंने लिख दिया combined fluid. It is a colourless और yellowish fluid, it is a red colour combined fluid. It has, it has less protein than blood. It has less protein than blood. It has more protein. It has more protein. Protein बहुत ज्यादा होता है ब्लड के अंदर, ठीक है। तीसरा, it has high amount of fats. It has high amount of fats. It has low amount of fats, ठीक है। It has low amount of fats, इसमें ज्यादा अमाउंट ऑफ फैट होता है, ठीक है। इसमें आप ये भी लिख सकते हो कि Lymph के अंदर थोड़ा बहुत प्रोटीन होती है, वो भी पता है कौन सा होता है, बिग मॉलिक्यूल्स, बिग मॉलिक्यूल्स, जो छोटे मॉलिक्यूल नहीं होते, थोड़े बड़े मॉलिक्यूल होते हैं, वही थोड़े बहुत रह जाते हैं, बाकी तो इसके अंदर प्रोटीन बहुत कम होता है और इसके अंदर प्रोटीन बहुत ज्यादा होता है, इसके अंदर फैट, और ठीक है। अब ये आपका क्या होता है, it is present in intercellular space, intercellular space. It is present in blood vessels. ये इंटरसेलुलर स्पेस में होता है, मतलब दो सेल्स के, दो तीन सेल्स के बीच में मौजूद होता है, और ये तो किसके अंदर आपका मौजूद होता है, वेसल्स के अंदर। क्लियर है? तो ये it is present in intercellular space और it is present in blood vessels. तो ये आपके कुछ आपके डिफरेंस है Lymph और ब्लड में, जिसे आप अच्छे से नोट कर लो, और आपके एग्जाम में कोई भी क्वेश्चन आए, जब भी इसके ऊपर क्वेश्चन आए प्लीज जरूर लिख देना कि Lymph और ब्लड के बीच में क्या डिफरेंस है।
तो अब आते हैं हम लोग जो हमारे प्लांट्स वाला टॉपिक है उसके ऊपर। तो बच्चों अब क्या होता है कि हम लोगों ने Lymph के बारे में, Blood के बारे में बहुत अच्छे से पढ़ा। अब आते हैं हम दोबारा से प्लांट्स के उन प्रोसेसेस पे, प्लांट के सारे प्रोसेसेस पे, Digestion, Respiration, Transpiration और Excretion, इन सबको हमें पढ़ना है। इन सबको पढ़ने के लिए हमें प्लांट्स के अंदर का जो डायग्राम है, प्लांट्स क्या करते हैं, एक साथ इनको सारा करते हैं, वो अलग-अलग काम नहीं करते, वो एक साथ पूरी बॉडी वर्क करती है उनकी। और साथ में हमारे जो मेन इवेंट्स है, जो इसी बीच इन सबको करने के लिए जो मेन इवेंट्स होंगे वो मैंने सारे यहां लिख दिए हैं, इन्हें हम बोलते हैं मेन इवेंट्स जो होंगे किसके अंदर, प्लांट्स के अंदर, for life processes, for their plant processes is called ये सारे मेन इवेंट्स। तो अब आते हैं हम कि प्लांट्स के अंदर ये सारी चीजें कैसे काम करती है। उसके लिए आपको एक छोटा सा मैं पहले डायग्राम बना देता हूं यहाँ पे कि प्लांट्स हैं आपके, मान लो तो प्लांट्स के अंदर आप जानते हो इस तरीके की उनकी रूट्स होती है। मैंने आपको प्लांट्स की रूट्स के बारे में बता रहा हूं। तो प्लांट्स की ऐसे इस टाइप की अलग-अलग रूट फैली हुई है, ठीक है। मान लो प्लांट्स को हमने किस में रखा हुआ है, सॉइल के अंदर, तो ये सॉइल है, सॉइल के अंदर उनकी रूट्स हैं, ठीक है। रूट्स के अंदर भी इस टाइप के उनके हेयर्स या फिर आप बोल सकते हो इस टाइप के उनके नॉड्यूल्स यहाँ पे मौजूद होते हैं। तो ये उनके नॉड्यूल्स हैं, नोड्स, ठीक है, रूट नोड्स मैं इनको नाम देता हूं। तो ये आपकी रूट हो गई, ठीक है। रूट से अब क्या आते हैं आपके, रूट से आपका एक पूरा का पूरा इस टाइप से, ये जैसे आपको मैं बता रहा हूं ना, ध्यान से देखो ये क्या है, ये एक पाइप बना रहा हूं मैं, ये एक पाइप टाइप है, ठीक है। इस पाइप का नाम होता है वेस्कुलर सिस्टम या वेस्कुलर बंडल भी बोलते हैं, ठीक है, वेस्कुलर बंडल बोल सकते हो, वेस्कुलर सिस्टम बोल सकते हो आप, ठीक है। अब ये जो वेस्कुलर सिस्टम हमने बनाई है, ये वेस्कुलर सिस्टम, ये वेस्कुलर सिस्टम आई और ये वेस्कुलर सिस्टम जुड़ी हुई है किससे, लीफ से, ठीक है। और लीफ के नीचे आपके स्टोमेटा बहुत ज्यादा होते हैं, स्टोमेटा, स्टोमेटा यानी कि नोज ऑफ प्लांट्स, प्लांट्स का एक टाइप का नोज आप बोल सकते हो। तो ये जो आपको दिख रही है ये वेस्कुलर सिस्टम, ये आपकी डायरेक्ट जाके जुड़ती है लीफ से, ये आपकी डायरेक्ट जाके जुड़ती है लीफ से। ऐसे और भी वेस्कुलर सिस्टम होती है, वो और अलग-अलग किससे जुड़ी होती है आपकी लीफ, और जो आपकी और अलग लीव्स होंगी उनसे जुड़ी होगी इस टाइप से, ठीक है। अब होता क्या है कि मैं आपको इस लीफ के बारे में बता रहा था। अब इसके अंदर मैंने आपको पहले भी एक बार स्टोमेटा के बारे में थोड़ा बहुत बता रखा है, आज दोबारा से हम समझते हैं। जो स्टोमेटा होता है वो बहुत ही मेन चीज होता है, ठीक है। जब ये बंद होता है, जब ये क्लोज होता है, तब तो ये कुछ इस टाइप का होता है, ये बंद है आपका, इसके दोनों पोर्स आपके बंद है, ये दोनों आपके गार्ड सेल, गार्ड सेल्स जो होते हैं वो आपके बंद है अभी, ठीक है। ये खुलते क्यों हैं गार्ड सेल्स आपके फुल खुलते क्यों हैं? उनका रीजन होता है, सबसे पहले गार्ड सेल खुलने का रीजन ये होता है कि नीचे से जैसे ही आपका वाटर आता है, नीचे से आपका वाटर जैसे आता है, जैसे राजमा फूल जाता है ना, वैसे ही ये गार्ड सेल तभी ओपन होते हैं जब इनके अंदर बहुत सारा क्या आ जाए, वाटर आ जाए नीचे से। तो आपका गार्ड सेल जो है वो तभी ओपन होंगे जब उनमें से क्या हो जाएगा, आपका वाटर आ जाएगा, तो ये आपके खुल जाएंगे, ठीक है। खुलता ही अब वाटर तो आ चुका है, आता ही ये क्या ले लेंगे, CO2, ठीक है। जैसे ही आपका नीचे से वाटर आएगा, नीचे वाले stomata जो नीचे होते हैं आपके लीफ के नीचे, वो आपके खुल जाएंगे और उसके अंदर आप क्या चलाया जाएगा, CO2। और आप जानते हो वाटर और CO2 मिला के आपका क्या बन जाएगा, यस ग्लूकोज। और ग्लूकोज के साथ आपको मैं क्या मिलेगा, ऑक्सीजन। तो ये CO2 अंदर ले लेंगे और आपका ऑक्सीजन बाहर कर देंगे, CO2 अंदर और ऑक्सीजन बाहर, ठीक है। जैसे ये काम होगा दोबारा देखो, फर्स्ट फर्स्ट सेकंड का चक्कर क्या है, आप ध्यान से देखो। पहले stomata क्या थे आपके, पूरे अच्छे से आपके बंद थे। जैसे ही पानी आया, नीचे से पानी आया, ये खुल गए, सेकंड स्टेप। दोबारा फर्स्ट स्टेप कैसे, देखो आपका सारा जो पानी आया था वो यूज हो गया, सारा जो पानी आया था वो यूज हो गया। अब CO2 था वो भी यूज हो गया और क्या बन चुका है, ग्लूकोज। क्लियर है? अब होता क्या है, मैंने आपको एक रियल लाइफ प्रैक्टिकल इक्वेशन के बारे में बताया था। मैंने आपको यह बताया था कि प्लांट्स 6 CO2 लेते हैं और 12 H2O लेते हैं। 12 H2O ये बहुत मेन है, एक बार अगर आप चाह के रिवाइज करना चाहते हो तो ये वाली वीडियो है, इसको आप देख सकते हो। होता यह है कि 6 CO2 था और 12 H2O। अब वो इससे बना क्या था आपका, इससे बना था आपका ग्लूकोज और ऑक्सीजन प्लस 6 CO H2O। हमने कितने डाले थे प्लांट के अंदर, कितने पानी डाले थे, 12, जिसमें से यूज हुए 6 ही। देखो कार्बन डाइऑक्साइड 6 और पानी 12 डाल रहे हैं, ये तो नाइंसाफी है। 6 इसमें से यूज हो जाती है, 6 वापस हमें मिल जाती है रिएक्शन के बाद, और वो किस फॉर्म में मिलती है, वेपर के फॉर्म में। क्लियर है? तो याद रखना कि हम पानी वाटर देते हैं कितना, 12, पर यूज कितना होता है उसमें से, सिर्फ यूज होता है 6 H2O, और 6 जो होता है वो आपको वेपर के फॉर्म में मिल जाता है, वेपर के थ्रू बाहर आ जाता है। तो अब दोबारा से सारे स्टेप देखते हैं। नीचे से पानी आया वैस्कुलर सिस्टम के थ्रू, वैस्कुलर बंडल के थ्रू, वैस्कुलर बंडल के थ्रू जैसे ही इसके अंदर पानी आया तो ये आपके गार्ड सेल पहले क्लोज थे, एक्सपैंड हो गए, एक्सपैंड होता है इनके अंदर कार्बन डाइऑक्साइड चला गया। अब कार्बन डाइऑक्साइड और पानी मिलके क्या बना दिया, ग्लूकोज और आपका ऑक्सीजन, और 6 आपके वाटर वापस दे दिए, ग्लूकोज बन गया, ऑक्सीजन बन गया, और 6 वाटर मॉलिक्यूल्स आपके बाहर निकाल दिए। उसी चीज को हम क्या बोलते हैं? Transpiration. Transpiration क्या है आपका? Transpiration होता है लूजिंग या loss of water vapour through stomata, through stomata. तो आपके सिक्स एच टू इससे बाहर निकलते हैं वेपर्स के फॉर्म में। अब जैसे ही आपको पता है, सुनना ध्यान से, पानी की कमी होगी, दोबारा stomata सिकुड़ जाएगा, दोबारा stomata सिकुड़ जाएगा, यानी कि उसमें से आपका सारा का सारा क्या जा चुका है, पानी अब बिल्कुल भी नहीं बचा। छह तो यूज हो गया, छह वाला तो ग्लूकोज बनाने में यूज हो गया, और छह जो है वो बाहर निकल चुका है। तो वैसे ही दोबारा से एक ट्रांसपिरेशनल पुल क्रिएट होगा, सही है। साथ साथ में सबकी डेफिनेशन भी आती ही रहेगी कि ट्रांसपिरेशनल पुल क्या है। तो ट्रांसपिरेशनल पुल के डेफिनेशन के अंदर आपको यह बताया जाएगा कि ट्रांसपिरेशनल पुल ये है कि जैसे ही आपका यहां से सारा का सारा क्या निकल गया, पानी निकला, वैसे ही ये stomata कंप्रेस हो गया और दोबारा से इसने पानी की डिमांड की, दोबारा से पानी की डिमांड की। जैसे क्या होता है कि आप कुएं में से पानी तभी निकालते हो, पहले आपने एक मटकी निकाला, उसका यूज किया, फिर दूसरे का यूज किया, ठीक है, एक साथ पांच छह नहीं निकालते हम, तो एक साथ आपने निकाला, उससे अपना घड़ा भर लिया, अभी भी घड़ा खाली है तो और आपने मंगाया। वैसे ही यहां से अब ऑक्सीजन सारा खत्म हो चुका है, सारा यूज हो गया था, बारह में से छह ग्लूकोज बनाने में और छह वेपर बन के बाहर आ गए, तो दोबारा इससे एक पुल होगा, क्लियर है, उसे हम बोलते हैं ट्रांसपिरेशनल पुल। ट्रांसपिरेशनल पुल क्या है, ये क्यों होता है? क्योंकि अब stomata के पास बिल्कुल भी क्या नहीं बचा, क्या नहीं बचा, उसके पास एक परसेंट भी अब आपका वाटर नहीं बचा, क्लियर है। अब आते हैं हम Osmotic Pressure क्या है। ये Osmotic Pressure और लोकोमोशन को समझने के लिए हमें थोड़ा और डीप जाना पड़ेगा, हमें इसे वेस्कुलर सिस्टम के अंदर और थोड़ा डीप जाना पड़ेगा। तो अब चलो थोड़ा सा वेस्कुलर सिस्टम के अंदर और डीप में चलते हैं कि इसके अंदर और क्या है। ये जो ट्यूब एक आ रही है लीफ से जुड़ी हुई होती है, इसके अंदर क्या है, तो उसको आप थोड़ा सा और अच्छे से जानने के लिए मैं आपको अंदर ले चलता हूं उसके। तो अब आ गए हैं हम, जो ये एक मैंने बनाई थी ना आपकी वेस्कुलर सिस्टम, ठीक है, और ये ऐसे आपकी लीफ से, लीफ जो है उससे, sorry for the diagram but मैं समझाना चाह रहा हूं आपको, ठीक है। अब इस वेस्कुलर सिस्टम के अंदर भी ऐसे दो, इसको दो पार्ट में से डिवाइड कर देता हूं मैं, ठीक है। एक हिस्सा जो है वो आपका xylem है और एक हिस्सा जो है वो आपका फ्लोएम है, ठीक है। xylem जो होता है वो आपका अप, अप मोशन करता है, ऊपर की तरफ किसको ले जाता है, आप बोल सकते हो ये आपका ट्रांसपोर्ट करता है, ट्रांसपोर्ट water and minerals, ठीक है, present in, present in soil. इसका मेन काम याद रखना। तो ये ऊपर आपका क्या लेके जाता है, आपका पानी, ठीक है, ऊपर पानी लेके जाता है लीव्स तक। और ये जो आधा पार्ट है, जो आधी और बची हुई है, ये क्या काम करती है, ठीक है, ये क्या करती है, अप फ्लो की जगह ये तो अब पानी ऊपर लेके जा रहा है, ये डाउन चलती है, डाउन चलती है मतलब, ठीक है, ट्रांसपोर्ट, ट्रांसपोर्ट करवाती है। जो भी यहां ग्लूकोज बन चुका था, जो भी यहां ग्लूकोज बन चुका था, ठीक है, food components, food components in the form of starch, in the form of starch. Plants जो है वो डायरेक्ट ग्लूकोज नहीं रखते, उसका स्टार्च बना देते हैं, स्टार्च, ठीक है, into whole, transport food component in the form of starch into whole plant, plant parts. तो आपको ये दोनों बात याद रखनी है कि फ्लोएम और xylem क्या-क्या काम करता है, ठीक है। अब दोनों के डिफरेंस में तो एक तो याद रखना कि ये वाटर और ट्रांसपोर्ट मिनरल को करता है और वो फूड को ट्रांसपोर्ट करता है, फूड में ग्लूकोज और स्टार्च को। अब होता है कि xylem को no energy requirement, no ATP requirement, no ATP requirement, इससे ऊपर पानी को ले जाने में कोई भी एनर्जी नहीं लगती, बिल्कुल भी एनर्जी नहीं लगती। पर फ्लोएम को energy required, energy required for food transport, for food transport, ठीक है, इसे हम बोलते हैं, जो xylem करता है वो ऑस्मोसिस होता है, जो xylem करता है वो ऑस्मोसिस होता है, ऑस्मोसिस, ठीक है। और जो ये करता है फ्लोएम, उसे बोलते हैं एक्टिव फ्लो, एक्टिव फ्लो। ये बहुत डेप्थ वाली बात है, कोई कहीं आपको ऐसा नहीं पता लगेगा कि ऑस्मोसिस और एक्टिव फ्लो में डिफरेंस क्या होता है। ऑस्मोसिस के अंदर नो एटीपी रिक्वायरमेंट, मतलब बिल्कुल भी एनर्जी खर्च नहीं होती, बिल्कुल भी एनर्जी खर्च नहीं होती। पर इसको जो है फूड, जब ये फूड बना लेता है तो इसे वापस फूड को लाने में बहुत ज्यादा एनर्जी खर्च होती है, जिसे हम बोलते हैं एक्टिव फ्लो। क्लियर? अब देखो ध्यान से सुनो, ऑस्मोसिस क्यों हुआ, उसका रीजन क्या होता है। ऑस्मोसिस का मतलब लाइन में हमने पढ़ा था, movement of, movement of particle from high concentration to low concentration. अब क्या है, रूट में आपका, यहां मान लो रूट है, रूट में आपका बहुत ज्यादा पानी है, Movement of particle from high concentration, root में पानी का है बहुत ज्यादा है, बहुत ज्यादा, और यहां पानी क्या है, बहुत ही कम है। यहां पानी तो आपका पूरा लॉस हो चुका है, पूरा आपका पानी लॉस हो चुका है। Transpiration का मतलब जानते हैं ना, पानी पूरा लॉस हो गया है, तो यहां पानी है ही नहीं। तो movement of particles from high concentration, मतलब जहां पानी ही पानी है, बहुत सारा पानी पानी है, पानी to low concentration is called osmosis, ठीक है। और यहाँ Osmotic Pressure क्या है, यही Osmotic Pressure होता है। ऑस्मोटिक, Osmotic Pressure क्यों होता है? Due to the transpiration, due to the transpiration और transpirational pull, movement of water from root to leaf, from root to leaf, because root has more water molecules and leaf has less water molecules. तो Osmotic Pressure क्या होता है आपका? Osmotic Pressure होता है movement of water, movement of water from root to leaves without any energy requirement due to low concentration of water molecule present in leaf compared to the root. तो रूट में बहुत ज्यादा आपका वाटर है और वहां नहीं है, वो सारा का सारा पानी आपका ऐसे ऊपर जाएगा। इसे हम बोलते हैं Transpirational Pull या फिर Osmotic Pressure. ये दोनों एक ही चीज होती है, बट इनका थोड़ा सा अलग कर देते हैं। Transpirational Pull क्यों हुआ? क्योंकि यहां से पानी निकला था और उसके जैसे ही पानी निकला, ट्रांसपिरेशनल यहां से पानी निकला, उसने खींच के प्रेशर से ऑस्मोसिस के थ्रू पानी को वापस मंगा लिया। दोबारा जब पानी खर्च हो गया तो दोबारा पानी आ गया, ऐसे आपका चलता रहता है, इसमें कोई एनर्जी नहीं लगती, ये अपने आप होता रहता है, ने-, नेचर करवाता है। इसे कौन करवाता है? नेचर करवाता है। अब आते हैं हम Translocation के ऊपर। Translocation जो आखिरी आपका पॉइंट है, Translocation, सबकी डेफिनेशन स्क्रीन पे आपकी आती रहेगी। Translocation क्या होता है? Translocation में क्या होता है कि अब आपका जो भी यहां बेसिकली आपका क्या बना है, जो भी यहां पर आपका ग्लूकोज या फिर जो भी आपका फूड बना है वो आपका दोबारा अब क्या आएगा, नीचे की तरफ आएगा, और पूरे के पूरे आपकी क्या बोलते हैं बेसिकली सारे के सारे जितने भी आपकी स्टेम है, ठीक है, शूट है, रूट्स है। देखो रूट ने अगर पानी भेजा तो बदले में उन्हें भी तो कुछ चाहिए, उन सब के अंदर आपका फूड डाला जाता है और स्टोर करवाया जाता है बकायदा। क्योंकि देखो अब होता यह है कि देखो क्या होता है, अब आपको हर सेल के अंदर तक डालना है फूड को, तो आपको यार एनर्जी तो लगेगी, क्योंकि सेल का बेसिकली आपका प्लाज्मा मेम्ब्रेन काम करेगी सेल की, ठीक है, सेल के अंदर माइटोकॉन्ड्रिया काम करेगा, और सेल के कहां तक लेके जाना है, वैक्यूल के अंदर। तो याद रखना कि सारा का सारा फूड आपके स्टेम रूट के अंदर डाल दिया जाता है। अब देखो सर्दियां आती है ना, तो आपका लीफ तो चलो खत्म हो गई, लीफ को अब नहीं मिल रहा, मतलब मान लो लीफ आपकी झड़ जाती है, पर अंदर से कहीं ना कहीं रूट जिंदा रहती है, अंदर से कहीं ना कहीं स्टेम जिंदा रहती है, अनलेस आप जानबूझ के कोई एसिड वगैरह नहीं डाल रहे हो एसिड रूट के अंदर, रूट के अंदर क्योंकि एसिड डालने से खराब हो जाती है वो। तो याद रखना कि आप जो फूड होता है वो स्टेम, स्टेम और रूट्स के अंदर स्टोर करवा के रख देते हो, ताकि अगर दोबारा स्प्रिंग्स आएंगी, दोबारा आपकी क्या बोलते हैं वसंत ऋतु आएगी, तो आपका दोबारा क्या हो जाएगा, वो सारा का सारा नई लीव्स आ जाएंगी, पर अंदर से स्टेम और रूट तब तक जिंदा रहेगी। जैसे सर्दियों में बहुत सारे आप देखते हो ना प्लांट जो होते हैं या आपके ट्रीज जो होते हैं उनकी पत्तियां नहीं रहती, पर वो अंदर से जिंदा रहते हैं, ताकि दोबारा जब अच्छा मौसम आए, उनके अकॉर्डिंग सीजन आए, तो दोबारा वो ग्रो कर जाएं। ठीक है, तो ये चारों आए। Transpiration क्या है? Loss of water vapour. Transpiration pull क्या है? Due to the loss of water vapour, due to the that loss of water vapour there is a pull to, to attract, to attract what water. Osmotic pressure क्या है? Movement of water from the higher concentration of root to the leaf. और Translocation क्या है? Distribution, distribution of your food, your starch which is produced by leaf to the whole parts of the plant. ठीक है, तो ये आपका सारा पार्ट करता है कवर Digestion को और Transportation को और Respiration को। अब तीनों चीजें कैसे कवर हो गई सर? देखो मैं बताता हूं। Digestion कैसे, आपका Translocation हुआ ना, जो भी फूड बना वो सारे प्लांट्स में जाके आपका डल गया, तो Digestion कंप्लीट। Respiration कैसे, अब Respiration कैसे, Respiration में कवर हुआ आपका Transpiration और ट्रांसपिरेशनल पुल। Transpiration हुआ ना, अब आपका stomata पहले खुला बंद हुआ, खुला बंद हुआ, खुला बंद हुआ, तो Transpiration हुआ, Respiration हुआ उससे, ठीक है, उससे Respiration हुआ। और Transportation कैसे, Transportation में आपके आ गए xylem और फ्लोएम। xylem आपका Transportation ऑफ water करता है और फ्लोएम आपका Transportation ऑफ क्या करता है, क्या करता है, Transportation ऑफ आपका स्टार्च और food component like glucose and starch. अब आते हैं भैया Excretion पे, तो ध्यान से Excretion को आप समझना। बच्चों के दिमाग में ना एक हमेशा डाउट रहता है, वो डाउट ये रहता है कि प्लांट्स अपना वेस्ट कैसे निकालते होंगे। जैसे हम लोग सुबह सुबह जैसे जाते हैं, हमारे पास अपनी किडनी है बार बार यूरिन पास करने के लिए, नेफ्रॉन है, पूरा का पूरा रेक्टम है हमारे पास, लार्ज इंटेस्टाइन है, तो हम लोग तो आराम से एक्सक्रीट आउट कर देते हैं, और प्लांट्स कैसे बाहर निकालते हैं। अब देखो, पहले आप इंसान को समझ लो, इंसान के पास एक सॉलिड वेस्ट होता है, ठीक है, जो वो रेक्टम से बाहर करता है। लिक्विड वेस्ट होता है वो यूरिन से पास करता है। जो टॉक्सिक होता है वो हम पता है क्या करते हैं, हम टॉक्सिक जो होता है ना हमारी बॉडी से, जो मतलब, अ, हार्मफुल थोड़े छोटे छोटे केमिकल्स होते हैं, उनको हम पसीने से बाहर करते हैं, ठीक है, स्वेट से, ठीक है, प्रस्पायर करके। और चौथी चीज जो हमारे और बॉडी के अंदर जो वेस्ट होते हैं, ठीक है, जो प्रोटीन के वेस्ट होते हैं वो नेल्स और हेयर बन जाते हैं। जो प्रोटीन के वेस्ट होते हैं वो नेल्स और हेयर। तो हम चार तरीके से आपका वेस्ट आउट करते हैं। सिर्फ सॉलिड और वेस्ट भी नहीं, नेल्स वगैरह भी हमारे वेस्ट है, और हमारी और क्या चीज वेस्ट है, हमारा Respiration, जो हम पसीना बाहर करते हैं। वैसे ही प्लांट्स के अंदर ये पांच मेथड है रेस्पिरे Excretion करने के, मतलब बेसिकली अपने बॉडी में से वेस्ट निकालने के। तो plant use different strategies for excretion of different products. सबसे पहले प्लांट जो बॉडी में से अपने गैस बाहर करती है, जैसे उसके पास बहुत ज्यादा कई बार ऑक्सीजन, आपको पता है ना, कार्बन डाइऑक्साइड लेती है तो ऑक्सीजन बाहर करती है, ठीक है। तो ऑक्सीजन और अगर ज्यादा है उनकी बॉडी में तो वो किससे, स्टोमेटा से बाहर कर देते हैं। ये आपने पढ़ रखा है कि स्टोमेटा से बाहर कर देते हैं। ज्यादा पानी है तो उसे वो किससे बाहर कर देगी, जैसे हमारे पास ज्यादा पानी होता है तो हम क्या करते हैं, यूरिन आउट करते हैं। वैसे ही excess water is removed by the transpiration, मतलब loss of water vapour through stomata, ठीक है। अब उनके पास जैसे हम लोग नेल्स और अपने हेयर्स हमारे वेस्ट हैं, वैसे ही उनकी जो ओल्ड लीव्स होती है ना, आपने सुना होगा प्लांट्स के अंदर एक वर्ड विटलिंग ऑफ लीव्स, मतलब जो प्लांट्स की येलो लीफ बच जाती है। प्लांट्स बहुत ही स्मार्ट है, अगर उनके बॉडी में कुछ भी, जब उन्होंने रूट से, मान लो रूट से सॉइल के अंदर से मिनरल्स मंगाए और वो मिनरल्स काम के नहीं है, मतलब उन मिनरल्स में कुछ वेस्ट आ गया है, ठीक है। अब सॉइल के अंदर कुछ चीजें हम मिला देते हैं पेस्टिसाइड और ये सब वेस्ट वगैरह, तो होता यह है कि अगर उन्हें लगा कि ये चीज वेस्ट है तो वो क्या करती है, एक लीफ को चुन, चुनती है, और वो लीफ कौन सी होती है, ओल्ड लीफ। जो लीफ पुरानी हो जाती है ना, प्लांट्स बहुत जबरदस्त हैं, वो क्या करते हैं, पुरानी जो लीफ है उनकी, जो पुरानी लीफ है, ठीक है, उसके अंदर सारा कचरा इकट्ठा करते रहते हैं और उसमें से जरूरी चीजें सारी ले लेते हैं। अब एक लीफ के अंदर क्लोरोफिल वगैरह जो जरूरी चीज होती है वो प्लांट रीएब्जॉर्ब कर लेता है और उसके अंदर क्या डाल देता है आपका, जो भी आपका वेस्ट होता है, मतलब जो उन्होंने रूट से मंगाया था और गंदी चीज आ गई, तो पुरानी लीव्स का वो पता है कैसे यूज करते हैं, उनके अंदर सारा वेस्ट इकट्ठा करते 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 दो चार दिन में उसको पूरा पीला करके लीव्स को बिल्कुल गिरा देते हैं नीचे। आपने देखा होगा पीपल का पेड़ और बहुत सारे पेड़ जिनमें ऐसी लीव्स, सूखी लीव्स नीचे गिरी हुई होती है। और प्लांट्स जो है ना, वो उनके ऊपर की जो पतली पतली लकड़ी होती है ना, वो भी उनके कोई काम की नहीं होती, तो उसे भी हम बार्क ऑफ द ट्री बोलते हैं, वो भी उनका एक टाइप का वेस्ट है। अब कुछ प्लांट्स के अंदर आपका रेजिन्स और गम बनती है, आपने गम्स और रेजिन्स वाले आपके इनसे बैग वगैरह भी बनाए जाते हैं, गम से तो पता नहीं क्या क्या यूज होता है, और इवन वैक्स, एक वैक्स तो मैं लिखना भूल ही गया यहाँ पे। तो वैक्स, ये तीनों चीजें ना प्लांट्स के लिए बहुत ही वेस्ट बनती है उनके अंदर, सारे प्लांट्स के नहीं, कुछ कुछ प्लांट्स के अंदर बनती है। तो उनके अंदर गम और वैक्स को वो क्या करते हैं कि अपनी बॉडी से बाहर, मतलब उनका जो ओल्ड xylem होता है, xylem आप जानते हो, ठीक है, मैंने आपको बताया था एक फ्लोएम और एक xylem, उस xylem के अंदर इकट्ठा करती रहती है और उस xylem को अपनी बॉडी से बाहर करती रहती है। तो याद रखना, other waste products like resins, gums and wax, वो भी उनकी बॉडी से, आप वैक्स के प्लांट को देखोगे ना, मतलब वैक्स के ट्री को देखोगे तो बहुत सारा आसपास पूरा वैक्स ही फैला होता है, वो हम बाद में यूज कर लेते हैं, ठीक है। वैक्स तो वैसे केमिकली भी बनाया जाता है, पर प्योर वैक्स की कीमत बहुत ज्यादा होती है और इसमें ना नेचुरल फ्रेग्रेंस भी आती है, तो ये भी प्लांट्स के लिए वेस्ट होते हैं, उनका गम, वैक्स और रेजिन्स। और ये गम्स के तो, गम के तो काफी दिल्ली में आपके ट्री देखे भी गए। अब एक और चीज, अब रूट का जो वेस्ट होगा वो कैसे निकलेगा?
वो रूट अपना खुद ही, रूट जो होती है ना, जो रूट भी ऐसे ही करती है, एक पुरानी रूट को पकड़ती है, ठीक है। अब कई बार क्या होता है कि लोग जमीन खोदते हैं तो छोटी छोटी रूट निकलती है, तो वो पता लगता है कि वो रूट वेस्ट होता है, रूट वेस्ट। तो पांचवा तरीका है plant also secrete waste from its root into the soil. तो वो वेस्ट अपना सॉइल के अंदर भी डाल देता है, कुछ कुछ वेस्ट उसका सॉइल के अंदर भी होता है। तो ये पांच तरीके हैं प्लांट को बाहर अपना वेस्ट करने के लिए, यानी कि एक्सक्रीशन के लिए। अब ये क्वेश्चन बच्चे ने पूछा मुझसे व्हाट्सएप पे कि सर Respiration के लिए प्लांट जब सांस लेते हैं तो क्या उनके पास stomata ही होता है? तो उसका मैं आपको आंसर देना चाहूंगा कि प्लांट्स के पास देखो stomata से ज्यादातर तो अपना वो सारा Respiration stomata से करता है, पर बाकी उसके पास है ना, ये आप नोट कर लेना, ठीक है, पॉज करके। अब होता क्या है कि ज्यादातर तो वो अपना जो बेसिकली Respiration है, मतलब जो ऑक्सीजन कार्बन डाइऑक्साइड जो भी उसे लेना है, जो भी उसे Respiration करना है, ठीक है, ज्यादातर उसका Respiration तो stomata से होता है, ठीक है, पहला। दूसरा पता है क्या होता है, दूसरा है ना, अब क्या होता है कि उसने मुझसे पूछा सर अगर हम ज्यादा पानी डाल दें, मतलब एक हफ्ते का पानी एक साथ ही डाल दें पानी, मतलब प्लांट्स के अंदर सारा एक हफ्ते का पानी, तो क्या प्लांट सर जिंदा नहीं रह पाते? तो देखो एक बात मैं आपको बता दूं कि ना जो पानी होता है ना वो आपको ज्यादा इसलिए नहीं डालना होता क्योंकि जो आपकी रूट्स होती है उनको थोड़ा थोड़ा ऑक्सीजन भी चाहिए होता है, क्योंकि रूट्स के अंदर रूट पोर होता है, रूट पोर फॉर ऑक्सीजन, ठीक है, रूट्स को है ना ऑक्सीजन चाहिए होता है, ठीक है। अब पानी में ना वाटर के अंदर थोड़ा डिसॉल्व ऑक्सीजन होता है, वाटर के अंदर थोड़े बबल्स होते हैं ना डिसॉल्व ऑक्सीजन, वो धीरे धीरे ये लेते रहते हैं। पर अगर आप पानी को पूरा ऊपर तक तर कर दोगे, प्लांट को पूरा पानी में डुबो दोगे, तो भैया उसको वो ऑक्सीजन नहीं मिल पाएगा जो थोड़ा थोड़ा सॉइल के अंदर होता है। इसीलिए ना पता क्या करते हैं, जब एक आपकी खेती पूरी हो जाती है ना, उसके बाद सॉइल को थोड़ा क्या किया जाता है, ऊपर ऐसे प्लगिंग किया जाता है, मतलब सॉइल को निकाल के वापस डाला जाता है, ठीक है। इससे क्या होता है कि वापस थोड़ा सा ऑक्सीजन आ जाए सॉइल के अंदर, थोड़ा ही ऑक्सीजन चाहिए होता है, ठीक है। और तीसरा होता है लेंटिकल्स। ये लेंटिकल्स क्या होता है? अब लेंटिकल्स जो होता है ना वो आपके क्या होता है, स्टेम के ऊपर होता है, स्टेम होता है, स्टेम के ऊपर छोटे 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 इसके ऊपर भी पोर होता है, छोटे एकदम पोर, आपको ये देखने को बहुत कम मिलेंगे। ये भी आपके ऑक्सीजन लेते हैं, ये भी आपके ऑक्सीजन लेते हैं जिंदा रहने के लिए, तो ये ऑक्सीजन लेते हैं, ये भी ऑक्सीजन लेते हैं, ये ऑक्सीजन, stomata CO2 भी लेता है और ऑक्सीजन भी लेता है। ये मैंने आपको डे और नाइट रिएक्शन में बताया था कि आपकी डे में जो रिएक्शन होती है उसमें CO2 लिया जाता है और नाइट रिएक्शन में ऑक्सीजन। रूट और लेंटिकल्स को जो आपकी स्टेम के ऊपर होते हैं, लेंटिकल्स ओवर स्टेम, इन तीनों से आपका Respiration होता है। तो ये आपका एक छोटा सा बात बताई मैंने, ठीक है। अब होता क्या है कि सारी चीजें एक साथ काम करती है तभी प्लांट जिंदा रह पाता है। और ये सारी चीजें मैंने आप जो बताई आज प्लांट के बारे में, जो प्लीज इनको अच्छे से आप पढ़ें। और लास्ट टाइम जिन बच्चों ने, काफ़ी बच्चों ने काम किया इस बार, दो तीन आपके नए बच्चे भी हैं, उनके नाम आपके ये हैं।
तो एक और बच्चों बात आपको मैं बता दूं, ये चैप्टर आपका एंड हो चुका है, अब आपके फिजिक्स का चैप्टर स्टार्ट होगा। तो दो चैप्टर में आपको ऑप्शन मिलेगा, तो आपको एक पोल मिलेगा आई बटन पे, आई बटन पे क्लिक करो। पोल आपका ये है, इस पोल में आपको ये बताना है कि आपको लाइट चैप्टर पढ़ना है या फिर आपको मैग्नेटिक इफेक्ट पढ़ना है। दो चैप्टर के बीच में पोल है। आपका इलेक्ट्रिसिटी मैंने करवाया था, ठीक है। जो चीज़ उसकी बची हुई है, जो न्यूमेरिकल वगैरह आपको सीखना है, वो मैं आपको फिजिकली क्लास में बताऊंगा। बाकी आपको इन दो चैप्टर के बीच में एक पोल है, आई बटन पे क्लिक करो जल्दी से जल्दी और उस पोल पे देख लो कि आपको लाइट वाला चैप्टर पढ़ना है, ठीक है, और या फिर आपको मैग्नेटिक इफेक्ट वाला चैप्टर 13 पढ़ना है, ठीक है। तो उस पोल पे आपको जो चैप्टर पढ़ना है उस पर आप क्लिक कर दो, ठीक है। Bye bye.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.